एक खास ख़वर दिबल तो आनों लेके चल देयां अमरित पाल सिंग दे प्राणू गिरफतार कर लिया गया है जी हाँ श्री हजूर साहब नांदेड तो मत्हा टेक के बापस परत्रह सी नौजवान जिनुके दिल्ली ट्रेन चो गिरफतार कीता गया है अमरित पाल सिंग दा प्राद से आजा रहे है दिल्ली पुलस ते पंजाब पुलस ने मिलके एक सांजा उप्रेशन चलाया जिस दे दुरान उनादी गिरफतारी हुई है तो पूरा मामला जिड़ा है वो काफी गंबीर बनदा हुआ दिखाई दे रहा है तो लगातार तो अटनल मामला जिड़ा सांजा करांगे सो अमरित पाल सेंग दा चचेरा प्राद दिल्ली तो गिरफतार हुई है परिवार ने पुलस ते टके शाही दे इलजाम लगाए ने जी हां खबर सामने आई है कि अमरित पाल सेंग दे चचेरे प्राद दिल्ली तो गिरफतार कीता गया है पुलस ने उस द गिरफतार कर ले आए ये वी कहा जार है कि उना नो ट्रेन रुकवा के गिरफतार कीता गयाए जिगल करिये ता पुर्स ने उना नो केरा बंदी करके गिरफतार कीता इस तो बाद परिवार वलोंश रोमनिया कालिदल दिल्ली इकाईदे परदान परमजीर सिंग सरना नो सारे मामले बारे जानू करवाया गया जिस तो बाद उना ने आप मौके ते पहुंच के मसला हल करवाया है इस मामले स्वंदी अमरित पाल सिंग दे माता ने मीडिया दिनाल गल्बत कर दें दसे आए के ओहो नंदेड साहब तो बापस आ रहे सान के उस दुरान पॉलस ने उना नो केरा पाके नौजवान नो गिरफतार कर ले आए माता ने कहा है के ओहो दास महीनया तो पंजाव ही रह रहा सी ते उस समय दुरान उसनो गिरफतार नहीं कीता गया पारेह कारवाई पंजावतों बाहर ही क्यों कीती गई है उना ने एवी केहाए के पुलस ने साड़े बच्चे नो खाली हत गिरफतार कीता है परसान नो डार है के ते पुलस नौजवान ते कोई नशे जा असले दा केस ना पादे वे क्योंकि पुलस ने ता नो जवान नो खाली हत ही गिरफतार कीता है इस देनाल ही परमजी सिंग सरना ने इस कटना दी नकेदी कीती है उना ने कहाए के पुलस ने नो जवान नो इनने दिना तो गिरफतार ने कीता पर हुन दिल्ली वेच गिरफ्तार करके उननों परेशान कीता जा रहा है उदर पुलस ने गिरफ्तारी दा कारण दस्या के नौजवान उननों किसे केस दे वेच लोडीन दा है उननने उसनों इसलई गिरफ्तार कीता है हो और कोई कारण नहीं है एक कारण दस के पोलस ने नौजवान नो हिरासत दे बिच रख्या होया है फिलहाल ए नौजवान अमरित पाल सिंग दा चचेरा प्रा दस से आ जा रहा है सो मिल दें जी नमी अपडेट दनाल ता तक लई तान बाद